त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का बिगुल कभी भी बज सकता है। प्रशासनिक तैयारियां भी पूरी हो चुकी हैं और सियासी पार्टियां भी गांव की सरकार बनाने की तैयारी में है, क्योंकि भले ही ये चुनाव दलीय आधार पर ना हो, लेकिन भूमिका तो पार्टियों की रहेगी ही। तो कैसी है राजनीतिक दलों की तैयारी, देखिए ये रिपोर्ट।
गांव की सरकार में भागीदारी निभाने के लिए राजनीतिक दलों ने तैयारी शुरू कर दी है। कहने को तो ये चुनाव दलीय आधार पर नहीं होगा, लेकिन सियासी दलों की भूमिका अप्रत्यक्ष रूप से खुलकर रहेगी। कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता राजीव रंजन प्रसाद ने कहा कि सत्तारूढ़ होने का लाभ पार्टी को गांव की सरकार में जरूर मिलेगा। पंचायत से लेकर प्रखंड तक के कार्यकर्ताओं को टास्क दिया जा चुका है।
लिए बहुत गौरव का विषय है कि मनरेगा में पूरे देश में अव्वल स्थान jharkhand को मिला है। इस नाते भी यह पंचायत चुनाव अति महत्वपूर्ण हो जाता है कि कोरोना के महामारी के कालखंड के बाद ये चुनाव होने वाला है और जिस प्रकार से सरकार ने जीवन और जीविका दोनों को समेटते हुए यहाँ के लोगों को रोजगार की भी कमी नहीं होने दी और उसमें मनरेगा ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और पूरे देश और दुनिया ने jharkhand सरकार के द्वारा इस कोरोना काल से निपटने के लिए और प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के मामले में सराहने का काम किया है।
सत्तारूढ़ दल jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि पंचायत चुनाव के बहाने राज्य सरकार के डिलीवरी सिस्टम पर जनता एक तरीके से मुहर लगाने का काम करेगी। जेएमएम ने पार्टी के सभी विधायकों को पंचायत चुनाव के मद्देनजर निर्देश जारी कर दिया है।
नहीं, देखिए, हम लोगों ने भी अपने विधायकों को टास्क दे रखा है। हम लोगों ने अपने विधायकों को टास्क दे रखा है कि जहाँ जहाँ आपकी विधानसभा क्षेत्र का जो ग्रामीण इलाका है वहाँ आप निश्चित तौर पर चीज़ों को मॉनिटरिंग कीजिए, क्योंकि पंचायत से ही आपको बूथ बनता है और वहीं से चुनाव जीत कर आता है। साथ साथ जहाँ हमारे जनप्रतिनिधि है नहीं, विधायक नहीं है, लेकिन वहाँ पर हमारे जो कर्मठ नेता है, जो भविष्य के उम्मीदवार हो सकते हैं, उन लोगों को भी विशेष जिम्मेवारी दी गई है।
इधर राज्य की प्रमुख विपक्षी दल भाजपा ने भी 2022 जनवरी फर्स्ट वीक में संभावित त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर कमर कस लिया है। पार्टी के बड़े नेता जिलों के प्रवास पर हैं और जिलों में पंचायत सम्मेलन भी शुरू किया जा चुका है। आजसू पार्टी, जिसका नारा ही गांव की सरकार रहा है, हाल ही में पार्टी के द्वारा jharkhand के सभी 4402 पंचायतों में पंचायत सम्मेलन किया जा चुका है। साथ ही पंचायत स्तर पर कमेटी का गठन भी किया जा चुका है।
गांव की समस्याओं को जितना ज़्यादा पहल करेंगे हल करने की दिशा में या हल करने के लिए आगे आएंगे, निश्चित तौर पर वैसे लीडरशिप उभर के आएंगे। पार्टी उसके लिए अभी पूरे प्रदेश में वैसे लीडर, नए नेतृत्व उभर के आए, इसके लिए हमने पंचायत में अभी पूरे प्रदेश के 4402 पंचायतों में सम्मेलन किया है।
2015 के त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के अनुसार राज्य में मुखिया के 4402, जिला परिषद सदस्य के 545, पंचायत समिति सदस्य के 5423 और ग्राम पंचायत सदस्य के 54,330 पदों के लिए चुनाव हुए थे। इस बार होने वाले पंचायत चुनाव के लिए आयोग द्वारा निर्वाचन क्षेत्र का पुनर्निर्धारित से लेकर मतदाता सूची तैयार करने की प्रक्रिया तेज कर दी गई है। निर्वाचन क्षेत्र पुनर्निर्धारित होने के बाद इसकी संख्या में बदलाव होने की संभावना है। ranchi से कैमरामैन अभय प्रसाद के साथ news11 Bharat के लिए राकेश कुमार की report।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।